नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने साइंस सुपर सीरीज में फर्स्ट सेट में 26 क्वेश्चन देखे थे, ठीक है। आज हम लोग आगे का क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए बिना देर किए हुए आगे का क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन किसी PREVIOUS EXAM में पूछे जा चुके हैं और उसी सभी का मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, ठीक है। और ये क्वेश्चन आप लोगों को किसी भी एग्जाम जैसे BARC, BARC का जो होगा फ्रेंड्स लेवल 2 जो वर्क असिस्टेंट का सेकंड पेपर का एग्जाम होगा उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। IGCAR का जो लेटेस्ट वैकेंसी है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। और DFCCIL, ठीक है, उसमें आप लोगों को 24 क्वेश्चन science के पूछे जाएंगे। RRC group D उसमें 25 क्वेश्चन science के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आइए बिना देर किए हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, श्यानता का एसआई यूनिट क्या होता है? तो श्यानता का एसआई यूनिट होता है फ्रेंड्स पास्कल सेकेंड, ठीक है, या फिर इसको पॉइंट भी बोला जाता है। ध्यान रखना आप लोगों को, श्यानता का एसआई यूनिट होता है पास्कल सेकेंड या इसको पॉइंट भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, एटॉमिक नंबर ऑफ प्लेटिनम। तो प्लेटिनम का एटॉमिक नंबर क्या होता है? तो प्लेटिनम का एटॉमिक नंबर होता है 78, ठीक है। और प्लेटिनम सबसे कठोर धातु है, ये भी ध्यान रखना आप लोगों को, सबसे कठोर धातु है प्लेटिनम, ठीक है फ्रेंड्स। जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा आप लोगों को वो सब आप लोग नोट करते जाइएगा, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, एक पारसेक किसके समान होता है? तो एक पारसेक 3.26 लाइट ईयर, ठीक है। एक पारसेक बराबर होता है 3.26 प्रकाश वर्ष, ठीक है। और एक लाइट ईयर बराबर कितना होता है? तो एक लाइट ईयर बराबर होता है 9.46 गुने 10 के पावर 15 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30, लेड एसिड बैटरी में कौन सा अम्ल रहता है? तो लेड एसिड बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल रहता है, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल, और इसे अम्लों का राजा कहा जाता है। ध्यान रखना आप लोग को, सल्फ्यूरिक अम्ल को अम्लों का राजा कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है, ठीक है, कि दूध का पीएच मान कितना होता है, ठीक है, दूध का पीएच मान कितना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 32, पेंटलीन का रासायनिक सूत्र क्या आता है? तो पेंटलीन का रासायनिक सूत्र होता है सी फाइव एच टेन, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि यह एथिलीन ग्रुप का है, ठीक है, एथिन ग्रुप का है। आप लोगों ने पढ़ा होगा एल्केन, ठीक है, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, ठीक है, एल्केन, एल्कीन एवं एल्काइन ग्रुप, ठीक है। तो यह एथिलीन है, पेंटलीन है जो एल्कीन ग्रुप का है, ठीक है। और एल्कीन का सूत्र आप लोग जानते होंगे C two H two N, ठीक है, यह होता है एल्कीन का सूत्र, ठीक है। तो सी पर आप लोग इसको रखिएगा, पेंटलीन यानी हमारा पाँच हो गया, सी फाइव एच टेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, लेंस की क्षमता का ऐसा यूनिट क्या होता है? तो लेंस की क्षमता का ऐसा यूनिट होता है डायोप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, पानी के विशिष्ट ऊष्मा का मान कितना होता है? तो पानी के विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है अप्रोक्स में बयालीस सौ, ठीक है। और अगर आपको एग्जैक्ट दे तो आपका हो जाएगा फोर पॉइंट वन एट गुणे दस के पावर तीन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, नमक में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो नमक में उगने वाले पौधे को हेलोफाइट कहा जाता है, ठीक है। और जीरोफाइट किसे कहते हैं? तो जो मरुद्भूमि यानी जो मरुस्थल में उगता है उसे जीरोफाइटा कहते हैं, ठीक है। और हाइड्रोफाइट जो जल में उगता है पौधा। Next question, question number thirty six, plasma में कितना प्रतिशत जल रहता है? तो प्लाज्मा में अप्रॉक्स नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव भी देता है, ठीक है। प्लाज्मा में अप्रॉक्स नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट जल उपस्थित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, मैमथ निम्न में से किसका पूर्वज है? तो मैमथ है जो हाथी का पूर्वज है, ठीक है। ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये बहुत बार आपको जो R R R R B group D हुआ था अठारह में, उसमें पूछा जा चुका है, और ये एस एस सी में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। इसलिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Next question, question number thirty eight, cancer के उपचार में किस उत्कृष्ट गैस का उपयोग किया जाता है? तो कैंसर के उपचार में रेडॉन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और उत्कृष्ट गैस कौन से ग्रुप में रहता है? तो उत्कृष्ट गैस अठारहवां ग्रुप में रहता है, ठीक है। आप लोग जानते होंगे उत्कृष्ट गैस कहाँ शुरू होता है? तो उत्कृष्ट gas helium, neon, argon, argon के बाद जेनॉन, आर्गन के बाद सॉरी क्रिप्टन, क्रिप्टन के बाद जेनॉन, जेनॉन के बाद रेडॉन, ठीक है। और इसका एटॉमिक नंबर भी आप लोग नोट कर लीजिए, हीलियम का दो, फिर आठ बढ़ा हमारा तो दस, अठारह, आर्गन का अठारह, क्रिप्टॉन का छत्तीस, ठीक है, जेनॉन का चौवन और रेडॉन का छियासी, ठीक है फ्रेंड्स। ये बहुत ही आसान है, अगर आपको एक बार समझ लीजिएगा तो आपको आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, द खट्टे दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो खट्टे दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, क्योंकि दूध में लैक्टिक एसिड पाया जाता है और दूध से ही हमारा दही जमता है, इसलिए दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। Next question, question number forty, ऊंचाई मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो ऊंचाई मापने वाले यंत्र को अल्टीमीटर, ठीक है, अल्टीमीटर कहा जाता है। और बैरोमीटर से क्या मापते हैं हम लोग? तो बैरोमीटर से वायुमंडलीय दबाव मापते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, सी ओ टू में ध्वनि का वेग लगभग कितना होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड में ध्वनि का वेग लगभग होता है 260 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है friends. Next question, question number 42, किस स्थान पर जल जल्दी उबलेगा? ठीक है, यानी जल है जो जल्दी उबल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना आप लोग को, किस स्थान पर जल जल्दी उबलेगा। तो फ्रेंड्स इसका भी आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है, ठीक है, कि किस स्थान पर जल जल्दी उबलेगा, ठीक है। और फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो अंत तक देखिए, ठीक है, अगर आप अपने एग्जाम को लेकर सीरियस हैं, और अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर करें। Next question, question number 43, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम ऊर्जा संरक्षण की पुष्टि करता है, ठीक है। Next question, question number 44, machine gun का आविष्कार किसने किया था? तो मशीन गन का आविष्कार किया था जेम्स पक्कल ने, ठीक है। Next question, question number 45, sea of tranquillity, ठीक है, सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहाँ स्थित है? तो यह चंद्रमा पर स्थित है, ठीक है, सी ऑफ ट्रांक्विलिटी चंद्रमा पर स्थित है। Next question, question number 46, ठोस कोण का एसआई यूनिट क्या होता है? ठीक है, यानी सॉलिड, सॉलिड एंगल का एसआई यूनिट क्या होता है? तो सॉलिड एंगल का एसआई यूनिट होता है स्टेरेडियन। वहीं अगर आपको सीधा बोल दे सिर्फ कोण या प्लेन कोण, ठीक है, प्लेन एंगल का एसआई यूनिट क्या होगा? तो प्लेन एंगल का एसआई यूनिट होता है रेडियन, ठीक है। और टेस्ला किसका हो गया? तो टेस्ला, टेस्ला होता है मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, ठीक है, चुंबकीय विद्युत क्षेत्र तीव्रता का एसआई यूनिट होता है टेस्ला, ठीक है। और वेबर किसका हो गया? तो वेबर हो गया मैग्नेटिक फ्लक्स। ध्यान रखना फ्रेंड्स, जो भी समय मैं एक्स्ट्रा बटन, जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा वो सब आप लोग नोट करते जाइएगा। Next question, question number 47, पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान कितना होता है? तो पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है 90 डिग्री, ठीक है। वहीं अगर आपको पूछे कि पृथ्वी के विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान कितना होता है, तो विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान होता है 0 डिग्री, ठीक है, ध्यान रखना आप लोगों को, पृथ्वी के विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान होगा 0 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, नायलॉन में प्रकाश की चाल कितना होता है? तो नायलॉन में प्रकाश की चाल होती है लगभग 1.96 गुने दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। 49 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एस एफ सिक्स यानी सल्फर हेक्साफ्लोराइड, ठीक है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड में बंधन कोण का मान कितना होता है? तो ये होता है 90 डिग्री। और आज का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सेकेंड, सेकेंड सेट का, ठीक है, टोटल 50 क्वेश्चन हो गए हैं। फर्स्ट सेट में हम लोगों ने 26 क्वेश्चन देखे थे, आज हम लोग टोटल 24 क्वेश्चन। क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाया जाता है, ठीक है। और मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12। वहीं लोहा, लोहा का एटॉमिक नंबर कितना हो गया? 26। जिंक का कितना होता है? जिंक का 30, ठीक है।
और कोबाल्ट का कितना हो गया, तो कोबाल्ट का होता है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। नेक्स्ट, और फ्रेंड्स आज हम लोग टोटल ट्वेंटी फोर क्वेश्चन किए हैं, टोटल पचास क्वेश्चन समाप्त हो गए, ठीक है। और ऐसे ही हमारा सीरीज है डेली लगातार चलता रहेगा, एक एक दिन बीच कर या फिर डेली आपको क्वेश्चन मिलते रहेंगे, ठीक है। और हम लोग थाउजेंड क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और वीडियो को जितना हो सके फ्रेंड्स लाइक कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मोटिवेशन मिले और अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराने के, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you friends.